बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने डॉक्यूमेंट्स की महफूज डिलीवरी के लिए हम लिफाफे इस्तेमाल करते हैं। लिफाफों की कई इकसाम और शेप्स होती हैं। आज की इस वीडियो में हम लिफाफों की इकसाम, शेप्स, उनमें इस्तेमाल होने वाले पेपर, लिफाफों की प्रिंटिंग और तैयारी के मुतल्लिक डिस्कस करेंगे। मेरे पास कुछ लिफाफे हैं, मैं आपको पहले वो दिखाता हूँ। सबसे पहले ये एक छोटे साइज़ का लिफाफा देखें। ये अमूमन छोटे गिफ्ट्स मसलन ज्वेलरी वगैरह, या जैसे हमारा यहाँ ट्रेडिशन है लोकल के हम किसी भी खुशी के मौके पर पेमेंट डाल के लिफाफों में हम गिफ्ट करते हैं, तो इस तरह के छोटे साइज़ के लिफाफे हम इस तरह की चीज़ों में इस्तेमाल कर रहे होते हैं। दूसरे नंबर पे ये लिफाफा देखें कि जिसमें ये सात बाई पाँच इंच का लिफाफा है, लंबाई के खुलने वाला लिफाफा है। अमूमन इनविटेशंस वगैरह के लिए जो कार्ड है वो इस साइज़ पे डाल के उस पर भेज रहे हो। तीसरे नंबर पे अमूमन नौ इंच बाई चार इंच का लिफाफा है। ये ये हमारा अपनी कंपनी का लिफाफा है और इसमें देखें कि ये चौड़ाई रुख खुलने वाला लिफाफा है और इसमें अमूमन जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो इन envelopes में डाल के हम भेज रहे होते हैं। तीसरे नंबर पे देखें, ये मेरे हाथ में एक लिफाफा है, इसमें एक शापर के आपको एक कवर नज़र आ रहा होगा। इसको हम विंडो लिफाफा कहते हैं। ये अमूमन ऐसे डॉक्यूमेंट्स के लिए इस्तेमाल होता है जिसमें आप अपना कंपनी का नाम और एड्रेस वगैरह यहाँ पे शो करना चाहें तो उसके लिए ये विंडो लिफाफे इस्तेमाल हो रहे होते हैं। इसके अलावा और मेरे पास मुख्तलिफ ये लिफाफे हैं। ये देखें, ये ऊपर से लंबाई रुख खुलने वाला लिफाफा है नौ चार का। ये पाँच बाई ग्यारह का लिफाफा है। ये अमूमन जो बड़े अदारे हैं वो अपने डॉक्यूमेंट्स, क्योंकि उनके ज़्यादा मतलब के अमाउंट में डॉक्यूमेंट्स होते हैं, थोड़े बड़े साइज़ के उनको लिफाफे चाहिए होते हैं, ये बड़े लिफाफे इस तरह के डॉक्यूमेंट्स के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसके बाद मैं आपको लिफाफा दिखाने लगा हूँ, इसको हम कैटलॉग लिफाफा बोलते हैं। इसमें हम अपने कंपनी के कैटलॉग वगैरह और इस तरह की ब्रोशर्स वगैरह इसमें हम पोस्ट करते हैं, डाल के हम भेज रहे होते हैं। इसके अलावा ये जैसे ये उससे थोड़ा बड़े साइज़ में लिफाफा है, ए फोर साइज़ के मुख्तलिफ आप अपने डॉक्यूमेंट्स इसमें जब आप चाहते हैं कि डॉक्यूमेंट को फोल्ड ना किया जाए और सीधे सीधे इसमें आए तो इस तरह के लिफाफे इस्तेमाल होते हैं। इससे बड़े साइज़ में लिफाफा है, मसलन ये मैं आपको लिफाफा एक दिखाता हूँ, ये खाकी पेपर का लिफाफा है। इसमें ये लीगल साइज़ के डॉक्यूमेंट्स वगैरह के लिए या आ, हम जो अपनी लीगल डॉक्यूमेंट्स होते हैं मतलब स्टाम्प पेपर वगैरह वो इसमें आसानी से आ सकते हैं। इसके अलावा ये खाकी पेपर के छोटा लिफाफा भी है और ये ए फोर साइज़ का बड़ा लिफाफा भी है। अब हम बात करते हैं कि जब आपने आ, कोई भी अपना कस्टमाइज प्रिंटेड लिफाफा बनाना है या कस्टमाइज साइज़ में कोई अपना इन्वेलप तैयार करवाना है तो आपने सबसे पहले किन चीज़ों का ख्याल रखना है। सबसे पहले तो आपको पेपर सेलेक्ट करना है अपने लिफाफे का कि आपने पेपर क्वालिटी कौन सी लगानी। तो अमूमन इसके लिए offset paper, local offset paper भी वाइट कलर में और इम्पोर्टेड ऑफसेट पेपर भी envelopes में यूज़ हो रहा था। जिस तरह के ये मैंने आपको ये इन्वेलप दिखाया, ये हमारा इम्पोर्टेड ऑफसेट पेपर में तैयार हुआ हुआ लिफाफा है। इसके अलावा खाकी कलर के लोकल पेपर्स में लिफाफे बहुत बन रहे होते हैं क्योंकि ये थोड़े चीप होते हैं और सस्ते पड़ते हैं, तो इसके अमूमन जनरल हम इस्तेमाल के लिए इस तरह के लिफाफे बना रहे हैं। पेपर की क्वालिटी की सिलेक्शन के बाद आपने अपना डिज़ाइन बनवाते हैं, अपनी मर्ज़ी से कस्टमाइज़ देखें कि जैसे आपने ये मुख्तलिफ देखें कि ये एक तीन कलर में लिफाफा है और इसके अलावा ये फोर कलर का लिफाफा है, सॉरी टू कलर में लिफाफा प्रिंट हुआ हुआ है और इसके अलावा ये four colour C M Y K में प्रिंटेड लिफाफा है। तो आपने अपना डिज़ाइन सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपने प्रिंटिंग करवानी है, तो उसमें आप अपने ज़रूरत के मुताबिक सेलेक्ट करेंगे कि आपको मैटर किस तरह का चाहिए और कितने कलर्स में चाहिए। इसके बाद बात आ जाती है लिफाफे की शेप की और उसके साइज़ की। तो साइज़ आपने सेलेक्ट करना है अपने डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से और इसके बाद आपने उसकी शेप भी उसके हिसाब से सेलेक्ट करनी है। तो ये एक जनरल लिफाफा है, इसमें कोई गम वगैरह इस्तेमाल नहीं हुई हुई यहाँ पे। तो अगर आप इस तरह के लिफाफे चाह रहे हैं कि जिसमें वो आपको ऐसा खुद से कोई टेप या गम ना लगानी पड़े, तो आपको इसके लिए ये सेल्फ़ एडहेसिव लिफाफे होते हैं जिसमें ये इस जगह पे यहाँ पे गम लगी हुई होती है, इस लिफाफे पे इस तरह यहाँ पे गम लगी हुई है, या आप डबल स्टिक टेप भी हम इसमें यूज़ करते हैं, इस जगह पे लग जाती है, उसका ऊपर से पेपर उखाड़ के आप उसको पेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद यह है कि लिफाफों में आजकल हम क्योंकि कोरियर का बहुत रुझान है ऑनलाइन शिपिंग का, तो उसमें लिफाफे जो यूज़ हो रहे होते हैं उसमें पीवीसी के लिफाफे भी यूज़ होते हैं। इसके अलावा टैबिक कपड़ा है एक, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, उसमें भी बने हुए लिफाफे शिपिंग में यूज़ होते हैं। और इसके अलावा पेपर के जो लिफाफे हैं उसके अंदर भी अपने डॉक्यूमेंट्स या जो प्रोडक्ट या जो चीज़ आपने उसमें डालनी है उसको सेव करने के लिए लिफाफे के अंदर वाली साइड पे जालीदार कपड़े की एक तह पेस्ट होती है, या फिर प्लास्टिक की शीट या बबलदार प्लास्टिक की शीट भी लिफाफे के अंदर पेस्ट करते हैं ताकि उससे आपका लिफाफा मजबूत हो जाता है, उसमें आपकी प्रोडक्ट सेफ रहती है। तो जब भी आपने अपने कोई प्रोडक्ट या डॉक्यूमेंट्स के लिए लिफाफा तैयार करवाना है तो आप अपनी ज़रूरत जो है, अपनी जो जो जिस मकसद के लिए इस्तेमाल करना है तो अपने प्रिंटर को आप बताएंगे, अपना मैटर देंगे, तो इंशाल्लाह आपको अच्छा आपकी ज़रूरत के मुताबिक लिफाफा आपको तैयार करके दे सकता है। आज के लिए इतना ही। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।